Dhanlaxmi bank शुरुआती गिरावट के बाद शेयर ने भरी उड़ान, बावन सप्ताह के हाई पर पहुंचा। Dhanlaxmi Bank के बोर्ड में भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा नियुक्त दो एडिशनल डायरेक्टर्स सहित दस मेंबर हैं। बैंक के इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स में से एक श्रीधर कल्याण सुंदरम ने 16 सितंबर को इस्तीफा दिया है। उन्होंने राइट्स इश्यू प्लान से संबंधित मुद्दे, कैपिटल इन्हेंसमेंट प्लान और बैंक के बोर्ड के आचरण सहित अन्य कई मुद्दों को इस्तीफे की वजह बताया है। बैंक पिछले कुछ सालों में टॉप लेवल के इस्तीफों और ऑपरेशन संबंधी मुद्दों को लेकर खबरों में रहा है। Dhanlaxmi Bank लिमिटेड के शेयर 18 सितंबर को शुरुआती कारोबार में 11 प्रतिशत तक टूट गए। इसका कारण रहा बैंक के एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का इस्तीफा। 17 सितंबर को शेयर बाजारों को दी गई सूचना में कहा गया है कि केरल बेस्ड Dhanlaxmi Bank के इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स में से एक श्रीधर कल्याण सुंदरम ने 16 सितंबर को इस्तीफा दे दिया है। बैंक के ऑपरेशंस से जुड़े कई मुद्दों और बोर्ड के भीतर आंतरिक लड़ाई का हवाला देते हुए कल्याण सुंदरम ने इस्तीफा दिया है। उन्होंने राइट्स इश्यू प्लान से संबंधित मुद्दे, कैपिटल इन्हेंसमेंट प्लान और बैंक के बोर्ड के आचरण सहित अन्य कई मुद्दों को भी वजह बताया है। इस खबर के आने के बाद Dhanlaxmi Bank के स्टॉक ने सोमवार सुबह गिरावट के साथ कारोबार शुरू किया। बीएसई पर शेयर लाल निशान में सत्ताईस दशमलव छह एक रुपये पर खुला। इसके बाद देखते ही देखते इसने छब्बीस दशमलव तीन शून्य रुपये के मार्क को छुआ, जो कि शेयर के पिछले बंद भाव से 11 प्रतिशत से भी अधिक की गिरावट है। हालांकि बाद में शेयर की कीमत में सुधार हुआ और इसने तेजी दर्ज करते हुए बावन सप्ताह के उच्च स्तर तैंतीस दशमलव आठ तीन रुपये को छू लिया। कारोबार बंद होने पर इसका बंद छू भाव चार दशमलव पाँच प्रतिशत की बढ़त के साथ तीस दशमलव पाँच नौ रुपये दर्ज किया गया। एनएसई पर कैसी रही चाल? एनएसई पर शेयर गिरावट के साथ सत्ताईस दशमलव नौ पाँच पर खुला और फिर इसने छब्बीस दशमलव पाँच पाँच रुपये के निचले स्तर को छुआ। इसके बाद शेयर में तेजी आई और यह बावन सप्ताह के उच्च स्तर तैंतीस दशमलव आठ शून्य रुपये पर पहुंच गया। कारोबार बंद होने पर स्टॉक चार दशमलव चार प्रतिशत की बढ़त के साथ तीस दशमलव पाँच पाँच रुपये पर बंद हुआ। वर्तमान में Dhanlaxmi Bank लिमिटेड का मार्केट कैप बीएसई पर सात सौ तिहत्तर दशमलव नौ छह करोड़ रुपए पर है। बैंक के बोर्ड में भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई द्वारा नियुक्त दो एडिशनल डायरेक्टर्स सहित दस मेंबर हैं। बैंक पिछले कुछ सालों में टॉप लेवल के इस्तीफों और ऑपरेशन संबंधी मुद्दों को लेकर खबरों में रहा है। Dhanlaxmi Bank के शेयर ने पिछले छह माह में एक सौ दशमलव एक दो प्रतिशत का रिटर्न दिया है।
क्या लिखा है इस्तीफे में? कल्याण सुंदरम ने अपने रेजिग्नेशन लेटर में कहा, ऐसे कई उदाहरण हैं जहां अहम होने के बावजूद मेरे द्वारा दिए गए इनपुट को बोर्ड के अन्य सदस्यों द्वारा जानबूझकर नामंजूर टाला खारिज कर दिया गया है। कल्याण सुंदरम ने आगे कहा, मैं अकेला या यहाँ तक कि पहला डायरेक्टर नहीं हूँ जिसे अपनी शर्तों पर काम न करने के कारण नाराज होना पड़ा है। कई लोगों ने इस बोर्ड को जरूरी कंपोजिशन के साथ कानूनी रूप से असंगत बना दिया था।